Hello everyone, welcome to engineers point. आज हम पढ़ेंगे ब्रिक मशीनरी का सबसे last type rectangular brick masonry sewer. देखिएगा Rectangular_sewer कैसे करते हैं। सबसे पहले एक बेस तैयार करते हैं, है ना। सबसे पहले एक बेस तैयार करेंगे पीसीसी का और इसके ऊपर Rectangular_sewer बना देंगे। देखिए रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन दिख रहा है आपको, Rectangular_sewer क्या हो गया आपका, Rectangular_sewer। उससे उसके बाद क्या करेंगे भाई, सीवर है ना तो हमेशा इसको ढक के रखेंगे। सीवर को क्या किया जाता है, हमेशा ढक करके रखा जाता है, नहीं तो बदबू करने लगा। सीवर तो आप खुला छोड़ ही नहीं सकते, पूरा शहर का कूड़ा कचरा तो इसी में जाता है, ठीक है, है ना। तो इसको क्या करते हैं, ढक देते हैं। अब बस इसी का साइज देखिएगा, ए साइज हम ले ले रहे हैं छः सौ एम एम और ए साइज क्या ले रहे हैं आठ सौ एम एम, ठीक है। अब कितना ले लीजिए, कोई फर्क नहीं है। दीवारों की मोटाई हम बीस बीस सेंटीमीटर ले रहे हैं, दीवारों की मोटाई कितना ले रहे हैं, बीस बीस सेंटीमीटर, ठीक है। इसको ले रहे हैं हम तेरह सौ, तेरह सौ एम एम, कितना ले ले रहे हैं हम, तेरह सौ एम एम, और मोटाई ले ले रहे हैं हम बीस सेंटीमीटर। मोटाई कितना ले लेंगे, बीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो गिवन डाटा क्या है, गिवन डेटा क्या है आपका, हम लिख रहे हैं कि size of, size of sewer, size of sewer क्या हो जाएगा भाई, छः सौ एम एम गुणे आठ सौ एम एम, यानी चौड़ाई कितनी है छः सौ और ऊंचाई कितनी है आठ सौ। नहीं दिख रहा है क्या भाई, सीवर साइज ऑफ सीवर कितना हो जाएगा आपका, छः सौ एम एम गुणे आठ सौ एम एम, ठीक है, हो जाएगा ना। फिर वाल थिकनेस, वाल थिकनेस कितना हो जाएगा, दीवारों की मोटाइयाँ कितना है बीस सेंटीमीटर, है ना। फिर क्या मिल जाएगा, बेस कंक्रीट कह सकते हैं, फाउंडेशन कह सकते हैं, ठीक है। बेस कंक्रीट, बेस कंक्रीट क्या हो जाएगा, बेस कंक्रीट लिख देंगे तेरह सौ M M, M M width, है ना। इन इस चौड़ाई कितनी है तेरह सौ एम एम, चौड़ाई कितनी है भाई तेरह सौ एम एम, ठीक है। और थिकनेस क्या है, बेस कंक्रीट थिकनेस क्या है भाई, बेस कंक्रीट थिकनेस क्या हो जाएगा आपका, बेस कंक्रीट का थिकनेस हो जाएगा बीस सेंटीमीटर। यही ले लिए, स्लैब का भी ले सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं है, ठीक है। चलिए स्केल क्या हो जाएगा, स्केल लेना है सिंपल, आप पूरा स्केल हो जाएगा सीवर मशीनरी का एक संबंध है दस, स्केल क्या ले रहे हैं एक संबंध है दस, आप स्केल के संबंध में पंद्रह भी ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं। अब सबसे पहले क्या खींचेंगे भाई, तेरह सौ एम खींचेंगे लाइन, देखिएगा सबसे पहले क्या कितना लंबा लाइन खींचेंगे, तेरह सौ एम लंबा लाइन खींचेंगे, हो जाएगा। कितना लंबा लाइन खींच देंगे हम, तेरह सौ एम लंबा लाइन खींच देंगे। मोटाई कितना हो जाएगा आपका बीस सेंटीमीटर, सारा स्केल पे आप चेंज कर लीजिएगा। मोटाई क्या हो जाएगा आपका बीस सेंटीमीटर, मोटाई क्या हो जाएगा आपका बीस सेंटीमीटर, ठीक है। मोटाई कितना हो जाएगा आपका बीस। उसके बाद क्या करेंगे, इसमें पीसीसी भर देंगे, क्या भर देंगे हम पीसीसी, ठीक है। यानी एक कितना हो जाएगा आपका तेरह सौ एम एम, ठीक है। और मोटाई कितना हो जाएगा आपका, आपका बीस सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा मोटाई भाई, बीस सेंटीमीटर हो जाएगा, है ना। मोटाई कितना हो जाएगा आपका बीस सेंटीमीटर, ठीक है, तेरह सौ एम एम और मोटाई कितना हो जाएगा आपका, बीस सेंटीमीटर। चलिए उसके बाद क्या करेंगे भाई, उसका देखिए साइज देख लेते हैं भाई, सीवर का साइज, जो साइज देता है हमेशा इंटरनल देता है। एक कितना है छः सौ बीस सेंटीमीटर इधर, छः दो आठ और बीस इधर, क्या हो जाएगा आपका, एक मीटर ही हो जाएगा, यानी एक मीटर इसकी चौड़ाई मिल रहा है और इसकी चौड़ाई कितनी है तेरह सौ, यानी तीन सौ मीटर एक्स्ट्रा जा रहा है, यानी पंद्रह सेंटीमीटर इधर से छोड़ देना पड़ेगा हमको, पंद्रह सेंटीमीटर इधर से छोड़ना पड़ेगा और पंद्रह सेंटीमीटर हमको इधर से छोड़ना पड़ेगा, है ना, क्योंकि तेरह सौ है और इसकी टोटल चौड़ाई कितनी है एक हज़ार है, ठीक है। यानी एक क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से यहाँ क्या हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, क्या हो जाएगा भाई पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगा, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे बीच में देखिए, उसके बाद क्या करेंगे दीवार की मोटाई चलेंगे इधर से बीस सेंटीमीटर दीवार की मोटाई, और ऊपर कितना चलें देखिएगा आठ सौ ए है और दो सौ यानी एक मीटर ऊपर चले हैं, हाँ ये तो मतलब कि स्क्वायर में हो गया, यानी एक मीटर इधर एक मीटर इधर, है ना, यानी ऊपर कितना चले हैं आप, ऊपर कितना चले हैं एक मीटर चले हैं, ऊपर कितना चलना है आपको एक मीटर चले हैं, ठीक है, हाँ कितना चले हैं आप एक मीटर, चलिए भाई ऊपर चल दिया हम एक मीटर। अब इसी देखिए यहाँ से यहाँ एक मीटर हो जाएगा और यहाँ से यहाँ एक मीटर, उसी के बीच में वाल की मोटाई हो जाएगा, उसी के बीच में क्या हो जाएगा वाल की मोटाई, है कि नहीं, देखिए उसी के बीच में क्या हो जाएगा आपकी वाल की मोटाई, है ना, ये क्या हो जाएगा वाल की मोटाई हो जाएगा, वाल की मोटाई मिल गई। अब उसका सिंबल बना दीजिए ब्रिक मशीनरी चिनाई का, ये क्या हो जाएगा आपका चिनाई का सिंबल, ठीक है ना, यानी क्या किया है चिनाई किए हैं भाई, ब्रिक मशीनरी का क्या किए हैं हम चिनाई किए हैं, ठीक है जी, चिनाई कर दिए। उसके बाद यहाँ क्या करेंगे अंदर प्लास्टर करेंगे, है ना, देखिए प्लास्टर कैसे करना है, ऐसे कर देना है, एक क्या हो जाएगा प्लास्टर, यानी उसी को क्या कर देना है थोड़ा सा मोटा कर देना है, एक क्या हो जाएगा आपका अंदर, क्योंकि जहाँ भी ईंट रहेगा ना और पानी के कंटेक्ट में रहेगा तो नमी सोखेगा, इसलिए क्या करते हैं हम लोग प्लास्टर कर देते हैं। प्लास्टर करने से अब नहला वाला जानते होंगे ना, ओहो पानी नहीं सोखता, सीमेंट का एक घोल बना के डाल देते हैं, ठीक है। यानी या उसके बाद दस सेंटीमीटर मोटा क्या हो जाएगा आपका, दस बारह पंद्रह जितना मन करो उतना ले सकते हैं। दस सेंटीमीटर मोटा क्या हम कर देंगे इसके ऊपर हम आरसीसी का स्लेब डाल देंगे, है ना, दस सेंटीमीटर मोटा क्या हो जाएगा आपका आरसीसी का स्लेब हो जाएगा। अब आरसीसी का सिंबल बना दीजिए इसमें, ठीक है, किसका सिंबल बना देंगे आप, आरसीसी का सिंबल, है ना, क्या हो जाएगा आपका आर, देखिए कितना आसानी से बन गया। जो जम दम लगाना था सीवर में वो एक सिर्फ सीवर में ही लगाना था, बाकी कुछ नहीं है, है ना। चलिए अब क्या करेंगे नेमिंग। अब देखिए नेमिंग कैसे करना है इसको समझिए, नेमिंग कैसे करना है इसको समझिएगा, ठीक है। इधर लिख देंगे हम बीस सेंटीमीटर। नेमिंग कैसे करना है समझिए, ला-, लेके लाइन आएंगे और सबको एक जगह रोकेंगे। देखिए इधर से लेके आएंगे, इधर एरो बनाएंगे, क्या लिखेंगे बेस कंक्रीट, बेस कंक्रीट, एक संबंध चार संबंध आठ है, एक संबंध छः संबंध बारह। उसके बाद एक क्या हो जाएगा, आप देखिए इसको इसको भी लेकर आएंगे और उसी जहाँ इसको रोके हैं, जहाँ इसको रोके वहाँ इसको भी रोकेंगे। क्या हो जाएगा आपका ब्रिक मशीनरी, क्या हो जाएगा आपका ब्रिक मशीनरी, है ना, ब्रिक मशीनरी एक संबंध है चार का। उसके बाद ये प्लास्टर को लेकर आइए, है ना, लिख दीजिए बारह एम एम थिक, बारह एम एम थिक, क्या हो जाएगा आपका प्लास्टर, प्लास्टर एक संबंध है चार, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा ये, उसके बाद इसको लेकर आइए और क्या लिखना है भाई, इसको लिख दीजिए आप, सब एक लेवल में लेके आना। और क्या लिखना है कि दस centimetre thick RCC slab, RCC slab क्या हो जाएगा ये, दस सेंटीमीटर मोटा आरसीसी का स्लैब, एक संबंध है, दो संबंध है, चार, है ना। उसके बाद तो कुछ दिख नहीं रहा है, सारा डेटा आपका हो गया, है ना। इसको अंदर दिखा दीजिएगा छः सौ एम एम, है ना, इसको दिखा दीजिएगा कितना, ये आपका है छः सौ एम एम, ये अंदर अंदर है आपका छः सौ एम एम। और ये मतलब ऊंचाई कितनी है इसकी, इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी आपकी आठ सौ एम एम, क्या हो जाएगा आपका आठ सौ एम एम, ठीक है। और दीवारों की मोटाई लिख सकते हैं यहाँ पर बीस सेंटीमीटर थिक, हाँ बीस सेंटीमीटर थिक ब्रिक मशीनरी, ठीक है। तो यहाँ आपका कंप्लीट होता है क्या, रेक्टेंगल से।